आज मैं यूटूब क्रियेटर्स को एक नया इंट्रेस्टिंग टूल के बाहरे में आज मैं एक्स्प्लाइन करूंगा जो है कापी राइट इमेज के बाहरे में आज मैं एक्स्प्लाइन करूंगा YouTube Creators को The Best Option है बहुत तो लोग Risk लेके वीडियो बनाते है वीडियो बना के बाद उस वीडियो में Images रखने के लिए Google में जाके थोड़े Images उस वीडियो में रखते है YouTube में आपका वीडियो अपलोड करेंगे बाद Copyrights आने के लिए बहुत चांसे है इसके लिए मैं वीडियो क्रियेटर जो YouTube मेंनेस करेंगे उसके लिए ये टूल के बारे में बहुत Important है दोस्तों सबसे पहले मेरा चानल को सब्सक्राइब कीजिए हैं पर Red Box है ना हैं पर क्लिक कीजिए सो मेरे सब्सक्राइबर्स आज 51 मेंबर्स है ये आडमेट सी बढ़ जाते है सो जली से जली मेरा चानल को सब्सक्राइब कीजिए मेरे चानल को सब्सक्राइब किया तो आपको बहुत फ़ैदा रहेगा हैं पर देखिए ये मेरे 51 सब्सक्राइबर्स है मेरे वीवर्स को अवो मेरे सब्सक्राइबर्स को रिक्वेस्ट करूंगा सो इन जोगों इन जोगों के चानल को आप सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब कीजिए वो लोग मेसज भेजेंगे So, immediately उन चानल को लोगी subscribe करना मत पुलिए Please immediately subscribe करना मत बुलिए देखिए images without copyright Images कैसा download करेंगे आपके video में मैं जो topic पोल रहा हूं वो image आप सेट कर सके तो आपके videos स्कार्पी डैट स्ट्राइस नहीं आ गेंगे तो फरस्ट फाल आपको जो इमेज होना वो मेसेज हम पर टाइप कीजिए कार्टून बिजनेस पीपल्स बोलके मैं टाइप कर रहा हूँ सो सम इमेजेस हम पर आ चुके है सो हम पर इमेजेस आप्शन को पर क्लिक करना बढ़ेगा बाद में सम इमेजेस हम पर हमको शोहरा है सो जिस वीडियो में मैक्सिमम 80% कापी राइट स्ट्राइट इमेजेस है सो जो क्रियेट कर रहे हैं इमेजेस उन लोगों को सो कापी रेट इमेजेस सेट करेंगे आप यूटूब वीडियो में सेट करें तो सो इसके लिए विटोट कापी रेट इमेजेस काईसा फाइंड राइट करना मैं आप्शन आपको मैं एक्स्पेंड करूंगा तो आम पर टूल्स बोल के एक option रहेगा इसका पर क्लिक कीजिए यूजेस वाइट्स बोल के और एक option रहेगा हैं पर देखिए लेबुल फर री यूज बोले तो जो जो री यूज के images हैं पर शो दिख रहे हैं हैं पर ये images आप use कर सकते हैं आपके website में हो और आपके YouTube channel में आप किस image होना चाहते हैं वो image हैं पर टाइप करिए टूल्स में जाके लेबुल लेबुल फर री यूज बोल के एक option रहता इसका पर क्लिक कीजिए तो आप जो image चाहते हैं वो image के copy करको आपके website में हो आपके YouTube channel में हो तो आप इस images को upload कर सकते हैं टैंक फर वाचिंग प्लीज सब्सक्रीब में